Hello my dear friends, Java lecture series के अगले लेक्चर uh, में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करने वाले हैं how to ping a server through Java programming. Java program के थ्रू आप किसी सर्वर को कैसे एक्सेस कर सकते हो। हम आज क्या करेंगे कि एक Code बनाएंगे, उससे उस Code के थ्रू हम किसी सर्वर को यानी एक Web Page को, एक Web Server को एक्सेस करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आ, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आ, हमने क्या कहा कि हम करने वाले क्या हैं कि एक अपने Code एक बनाएंगे और उस Code के थ्रू किसी सर्वर को एक्सेस करेंगे, किसी एक Web Page को एक्सेस करेंगे। तो आपको लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने बात की थी कि जब भी हमें Java में नेटवर्क कोडिंग करनी होती है, यानी दो सिस्टम को कनेक्ट करना है या रिक्वेस्ट भेजनी है, रिस्पॉन्स लेना है, तो उसके लिए नेटवर्किंग के लिए, Network Programming के लिए हम लोगों को किसकी ज़रूरत पड़ती है? आपकी नेट पैकेज की ज़रूरत पड़ती है। तो सबसे पहले वही काम किया है, इंपोर्ट java.net, ठीक है, नेट पैकेज को हमने इंपोर्ट किया। नेट पैकेज की नेट डॉट आईनेट एड्रेस, पहली वाली line import java dot net dot inet address. Inet address क्या है? आईनेट एड्रेस क्लास हम लोगों ने जब नेटवर्किंग का फर्स्ट लेक्चर हम लोग देख रहे थे तो वहाँ पर हम लोगों ने इसको डिस्कस किया था। आईनेट एड्रेस क्लास आईपी स्पेसिफिक होती है, यानी मुझे वेब एड्रेस को एक्सेस करना है या फिर आईपी के थ्रू काम करना है, तो वहाँ पे हम लोग कैसे आईनेट एड्रेस पे काम करते हैं, आईनेट एड्रेस क्लास पे काम करते हैं। और दूसरी जो मैंने यहाँ पे क्लास यूज़ की है वो है हमारी socket class, import java dot net dot socket class. Socket class क्या होती है? Socket की हमने बात की थी कि भाई combination of IP address and port number, clear. तो Socket क्या करेगा, एंड पॉइंट होता है एक दो कम्युनिकेटिव डिवाइसेस या दो मशीन्स के बीच में, जिस पॉइंट के थ्रू, जिस एंड पॉइंट के थ्रू आप कम्युनिकेट कम्युनिकेट करती हैं वो डिवाइसेस, उसे हम लोग कहते हैं Socket. तो Socket is end point. तो Socket क्लास को यूज़ करें क्यों? क्योंकि मैं अपने सिस्टम के थ्रू किसी Web Page को एक्सेस करूँ तो मेरा system as a client work करेगा यहाँ पे, तो इसलिए हमने Socket क्लास को यूज़ किया है। uh, उसके बाद हमने एक क्लास बनाई है वेबपिंग नाम से, मैंने एक क्लास बना दी है। मेन मेथड पे डायरेक्ट हम लोग काम कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे क्या किया, inet address, inet address class हम लोगों की यहाँ पे थी, आईपी स्पेसिफिक क्लास थी, आईपी एड्रेस पे काम करती। हमने क्या किया, आईनेट एड्रेस क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाया है जिसको कि हम नाम दे रहे हैं एडीडीआर, यानी एड्रेस के लिए ले रहे हैं। उसके बाद एक्सेप्शन हैंडलिंग पे मैं काम करता हुआ चल रहा हूँ ताकि अगर कोई एक्सेप्शन आती है तो वो ईजिली हैंडल हो जाए। हमने क्या किया, Socket क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया। ये जो Socket क्लास है, इस Socket क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया जिसको नाम दिया सॉक, और इसके कंस्ट्रक्टर को दो आर्ग्यूमेंट पास किए हैं, दो आर्ग्यूमेंट पास किए हैं। पहला आर्ग्यूमेंट ARGS zero, ये क्या है, किस Web Page को मैं एक्सेस करना चाहता हूँ, किस सर्वर को मैं एक्सेस करना चाहता हूँ। और दूसरा आर्ग्यूमेंट है Port नंबर, यानी किस Port पे मैं उसे एक्सेस करना चाहता हूँ। अब यहाँ पे Port नंबर 80 बात दी हुई है। तो फर्स्ट लेक्चर में हम लोगों ने जब Network Programming हम लोग देख रहे थे तो टर्मिनोलॉजीज पे जब हम लोगों ने काम किया था तो हमने बात की थी भाई Port नंबर 80 किस चीज़ के लिए डिफाइन है, एच टी टी पी रिक्वेस्ट के लिए, hyper text transfer protocol request के लिए असाइन है। तो हमने यहाँ पे क्या किया, Port नंबर 80 को पास किया है। तो पहला आर्ग्यूमेंट आपका Web Page का है जिस सर्वर को आप एक्सेस करना चाहते हो, दूसरा आपका Port नंबर है। अब हमने क्या किया, आईनेट एड्रेस क्लास का जो ऑब्जेक्ट था ADDR, ADDR में असाइन किया है किसे, सॉक यानी Socket क्लास के object dot get inet address. Get inet address class क्या करती है, सॉरी मेथड क्या करती है, getInetAddress मेथड का काम है जो Socket कनेक्शन स्टेबल हुआ है उस Socket के एड्रेस को रिट्रीव करना, उस एड्रेस को रीड करने का काम करता है getInetAddress. अब देखिए यहाँ पे क्या किया, Socket क्लास के थ्रू हमने क्या किया, एक Socket कनेक्शन बनाया। Socket कनेक्शन किसके साथ बना, इस आर्ग्यूमेंट के साथ बना जो भी हम Web Page पास करेंगे, और किस Port पे बना, Port नंबर 80 पे बना। क्लियर। तो अब getInetAddress क्या करेगा, ये अगर कनेक्शन स्टेबल हो जाता है, अगर सब कुछ सही रहता है और ये कनेक्शन स्टेबल होता है, तो getInetAddress क्या करेगा, इस Socket कनेक्शन को एक्सेस करेगा और उसे असाइन करवा देगा किसे, ADDR address object को, जो कि आईनेट एड्रेस क्लास का ऑब्जेक्ट है। उसके बाद हमने क्या किया, ADDR की वैल्यू को प्रिंट कर दिया कि हाँ भाई ठीक है, कनेक्शन अगर स्टेबल हो गया है तो एक मैसेज आ जाएगी कनेक्टेड टू एड्रेस, किस सर्वर के साथ कनेक्शन स्टेबल हुआ है। और ध्यान रखिएगा जब भी आप Socket को ओपन करते हो तो उसे लास्ट में क्लोज करना जरूरी होता है। तो इसीलिए हमने क्या किया, ये जो Socket क्लास का ऑब्जेक्ट था तो Socket कनेक्शन को क्लोज किया, socket sock dot close. Clear. अब अगर आईनेट एड्रेस क्लास को कोई एड्रेस नहीं मिलता, कोई एड्रेस नहीं मिलता यानी कि Socket एड्रेस नहीं मिलता, Socket एड्रेस कब नहीं मिलेगा, जबकि कनेक्शन स्टेबल ना हो पाए। तो अगर इसे कोई कनेक्शन स्टेबल नहीं होता है, कोई कनेक्शन नहीं बनता है किसी वजह से, तो उस केस में ये क्या करता है, आपको एक एक्सेप्शन शो कर देगा कि भाई जो कनेक्शन है वो नहीं बन पाया। इसीलिए हम लोगों ने ट्राई कैच पे इस पे काम किया था कि Java dot I O input output exception E, आपको जो भी एक्सेप्शन मैसेज होगा उस एक्सेप्शन मैसेज की वैल्यू प्रिंट करा देगा। तो ये है आपका Code. अब इसे रन करके देखते हैं। मेरा जो Code था Java compiler Java C web ping dot Java, web ping नाम से मैंने Code बनाया था। तो Web Ping डॉट Java जैसे ही मैं करता हूँ तो मेरा Code कंपाइल हो रहा है और सक्सेसफुली कंपाइल है। अब इसे इंटरप्रेट करते हैं Java Web Ping. अब वहाँ पे देखिएगा मैंने क्या लिया, ए आर जी एस जीरो यानी कमांड लाइन आर्ग्यूमेंट में मैं काम कर रहा था, तो मुझे यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, अपना एड्रेस पास करना पड़ेगा, किस Web Page को मैं एक्सेस करना चाहता हूँ। तो मैंने कहा भाई YouTube dot com clear. तो जैसे ही मैं एंटर करता हूं तो अब ये क्या करेगा, इस यूट्यूब सर्वर से कनेक्शन स्टेबल करेगा और इस कनेक्शन, अगर ये कनेक्शन स्टेबल हो जाता है तो आईनेट एड्रेस क्लास क्या करेगी, उस Socket एड्रेस को मेरे को प्रोवाइड करवाएगी, Socket एड्रेस को प्रोवाइड करवाएगी और वहां पे मुझे क्या मिलेगा, किसके साथ कनेक्शन स्टेबल हुआ है, यूट्यूब डॉट कॉम, और इसकी आईपी भी हमें साथ में साथ ये getInetAddress हम लोगों को प्रोवाइड करवाती है। तो देखें, देखिए उसने मैसेज दिया कनेक्टेड टू, किसके साथ कनेक्शन बनाया, W W W dot YouTube dot com, और इसका जो आईपी एड्रेस है वो है two one six point five eight point one nine six point two zero six. अगर आप इसे चेक करोगे तो ये आपका किसके, किसको असाइन होता है, यूट्यूब को, यूट्यूब का ये आईपी एड्रेस है। तो इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, अपने Java Code के थ्रू किसी सर्वर को एक्सेस कर सकते हैं। क्लियर। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग बात करेंगे कि भाई यहाँ पे अभी हम लोगों ने क्या किया, केवल एक कनेक्शन स्टेबल किया है, ठीक है ना। अब अगले पेज में हम पूरा का पूरा एक Web Page रिट्रीव करेंगे, Web Page को एक्सेस करेंगे। यहाँ पे हम लोगों ने केवल एक कनेक्शन स्टेबल किया है, ठीक है भाई कनेक्शन बन गया है, वहां से कुछ उसका आईपी एड्रेस एक्सेस कर लिया, Ping कर लिया है। अगले में हम Web Page को रिट्रीव करने की कोशिश करेंगे कि Java Code के थ्रू कैसे आप Web Page को रिट्रीव करते हो। तो अगर आप लोगों को लेक्चर पसंद आया तो इसे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। अ, मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए गुड बाय।